movie के स्टार्टिंग सीन में हमें एक लड़का दिखाया जाता है जिसका नाम होता है लाइट। उस वक्त लाइट अपने स्कूल में होता है। अचानक ही वेदर चेंज हो जाता है और तेज तेज हवा चलने लगती है और आसमान से एक book ज़मीन पर आकर के गिरती है। वो book लाइट को मिल जाती है। लाइट उसे चेक करता है और अपने पास रख लेता है। तो यहाँ पर हम ये जान पाते हैं कि ये कोई आम book नहीं थी बल्कि ये तो एक एंशिएंट book थी। तभी अचानक वहाँ पे बारिश भी होने लगती है। स्कूल के अंदर जाते हुए लाइट देखता है कि स्कूल का ही एक बदमाश लड़का दूसरे लड़के को परेशान कर रहा है और लाइट उस लड़के को ऐसा करने से मना करता है, जबकि बदले में वो लड़का लाइट को एक पंच मार देता है। लाइट के साथ साथ उसका बैग भी ज़मीन पर गिर जाता है। एक टीचर को लाइट के बैग से दूसरे स्टूडेंट्स के होमवर्क मिल जाते हैं। यहाँ पर लाइट के सीक्रेट्स को रिवील कर दिया जाता है कि वो दूसरे स्टूडेंट्स का होमवर्क करता है और इस बात की वजह से लाइट को प्रिंसिपल के पास भेज दिया जाता है। लाइट को पनिशमेंट देने के लिए उसे एक अकेला रूम में रखा जाता है। जब लाइट अकेला बैठा होता है तो उसे वो एंशिएंट book याद आ जाती है। फिर वो उस book को रीड करने लगता है। इस book को पा करके लाइट को काफ़ी अजीब फील होता है। जब लाइट book को रीड करने लगता है तो उस रूम में अजीब अजीब चीज़ें होने लगती है। वहाँ पर लाइट एक अजीब चीज़ को नोटिस करता है जो इंसान नहीं था बल्कि एक बहुत बड़ा क्रिएचर था। उसकी बॉडी की स्किन नोकदार थी और वो काफ़ी डरावना और काफ़ी क्रीपी लुक दे रहा था। लाइट उसे देखकर बहुत ही ज़्यादा डर जाता है, लेकिन बाद में उसे सारी बात समझ में आ जाती है कि ये कोई क्रिएचर नहीं बल्कि ये तो angel of death है और ये angel of death इस book का गार्डियन है। angel of death लाइट को इस book की रियलिटी बताता है कि ये book क्या क्या कर सकता है। उसने बताया कि जिस इंसान के पास ये book होती है उसका ओनर वही होता है, यानी उस वक्त उस book का ओनर लाइट था। इस book की खास बात ये थी कि इसके death नोट्स पर जिसके भी नाम लिखे जाएंगे वो मर जाएगा। book का मालिक अपनी पसंद से किसी को भी मार सकता है। लाइट फिलहाल तो इस बात पर बिलीव नहीं करता। angel of death केवल उसी को नजर आता है जिसके पास वो book होती है। अब angel of death लाइट को बताता है कि उसे सात दिन में इस book पर एक नाम तो जरूर लिखना है और अगर उसने ऐसा ना किया, किसी का भी नाम नहीं लिखा, तो ये book किसी और के पास चली जाएगी। किसी का भी नाम इस book पर लिखने की शर्त ये है कि ओनर को उसका ओरिजिनल नेम और फेस याद होना चाहिए और मौत का कोई एक तरीका लिखा जाएगा जो एक्चुअल में होता है। angel of death लाइट को कहता है कि तुम्हें इस book को जरूर ट्राई करना चाहिए। तभी लाइट ने विंडो से बाहर उसी लड़के को देखा जिसने लाइट को मारा था। angel of death की बात मानकर लाइट उसी लड़के का नाम उस book पर लिख देता है और उसकी मौत का वो ये मेथड लिखता है कि उसका सर क्रश होगा। फिर हम बाहर का नज़ारा देखते हैं जो अचानक से बदल जाता है। दो गाड़ियां आपस में टकरा जाती है और उसमें से एक गाड़ी के ऊपर लोहे की सीढ़ियां रखी हुई थी जिससे सच में उस लड़के का सर क्रश हो जाता है। लाइट के साथ साथ वहाँ सभी ये सब देख करके हैरान हो जाते हैं। ये सब देख करके लाइट को भी यकीन आ गया था कि जो जो उसे angel of death ने बताया सब कुछ सच है। इसी वजह से लाइट काफी ज्यादा डर जाता है। angel of death बताता है कि तुम इस book की मदद से बहुत कुछ कर सकते हो, लेकिन अगर तुम इस book को नहीं लेना चाहते तो मैं इसका मालिक किसी और को बना दूंगा। इसके बाद लाइट अपने घर वापस आ जाता है। घर में हम लाइट के फादर को देखते हैं जो कि एक डिटेक्टिव होते हैं। फिर हमें दिखाया जाता है कि कुछ साल पहले किसी क्रिमिनल ने लाइट की मदर का मर्डर कर दिया था, लेकिन वो क्रिमिनल सबूत ना होने की वजह से खुला घूम रहा था।
और इसी बात की वजह से दोनों बाप बेटे के रिलेशन भी कुछ खास नहीं थे। लेकिन लाइट अपने फादर से नाराज था कि आप मेरी मॉम के death का बदला नहीं ले रहे हैं। इस बात को लेकर के लाइट हमेशा अपसेट ही रहता था। फिर लाइट को एक आइडिया आता है कि मैं उस क्रिमिनल का नाम भी उस Death note पर लिख देता हूँ, और वो ऐसा ही करता है। उस क्रिमिनल का नाम वो उस Death note पर लिख देता है। फिर हमें वही क्रिमिनल दिखाया जाता है जो अपने साथियों के साथ पार्टी कर रहा था और अचानक देखते ही देखते सबके सामने उसकी मौत हो जाती है। जब दोनों बाप बेटे को उस क्रिमिनल की death की खबर मिलती है तो दोनों खुश हो जाते हैं। यहाँ पर लाइट ने अपनी मॉम की death का बदला भी ले लिया और अपने फादर के साथ रिलेशन भी अच्छा कर लिया। फिर लाइट सोचता है कि आखिर इस book की पावर को अच्छे कामों के लिए कैसे यूज किया जाए। लाइट अपने स्कूल में बैठ करके ये सब सोच रहा होता है, तभी उसके सामने एक लड़की आ जाती है जिसका नाम होता है मिया, और मिया लाइट की बेस्ट फ्रेंड होती है। इसी वजह से लाइट अपना सीक्रेट उसे बता देता है कि मुझे एक मिस्टीरियस book मिली है जिसपे अगर किसी का नाम लिखा जाए तो वो मर जाता है। लेकिन मिया इस बात का बिलीव नहीं करती। इस बात को प्रूफ करने के लिए लाइट मिया को लाइव न्यूज़ दिखाता है जहां एक किलर दिखाया जाता है। लाइट उस किलर के बारे में Death note पर लिख देता है कि एक गाड़ी उसे हिट कर देगी और उसकी वजह से वो मर जाएगा। अब क्योंकि लाइट को उस क्रिमिनल का फेस और नाम मालूम था इसलिए वो ऐसा ही होता है। ये देखकर मिया काफी शॉक्ड हो जाती है। वो प्लान बनाते हैं कि अब तो हम एक बड़े ताकत के मालिक है और हम इस book की मदद से बुरे लोगों को इस दुनिया से मिटा देंगे। अब ऐसा करने के लिए उन्हें नाम और चेहरे इजीली इंटरनेट से मिल सकते थे, इसीलिए वो बुरे लोगों के नामों के एक लिस्ट बना लेते हैं और बुरे लोग धीरे धीरे मरने भी लगते हैं। यहाँ पर हम ये जान पाते हैं कि book का ओनर मरने वाले पर अपना कंट्रोल भी कर सकता है। लाइट ने अपने लिए एक नाम चुना था और वो था कीरा, यानी जब भी कोई मरता था तो वहाँ पर लाइट कीरा लिख देता था ताकि बुरे लोगों में इस नाम की दहशत फैल जाए और वो बुरे काम करना छोड़ दे। और देखते ही देखते पूरी दुनिया में ये खबर वायरल हो जाती है कि कीरा नाम का कोई सीरियल किलर आ गया है जो बारी बारी सबको मारता जा रहा है। और कुछ लोग तो कीरा को सपोर्ट भी कर रहे थे कि अब कम से कम दुनिया से बुरे लोग तो खत्म होंगे। अब क्योंकि था तो वो किलर, इसलिए अब पुलिस भी उसे ढूंढने लगी। अब क्योंकि लाइट के खिलाफ कोई सबूत तो थी नहीं, जिसके वजह से उस तक पहुंचना इम्पॉसिबल था। फिर एक इंटेलिजेंट डिटेक्टिव को इस केस के लिए हायर किया जाता है। इस डिटेक्टिव का नाम था एल, जो कि काफी स्मार्ट था। वो अपने फेस को हमेशा कवर रखता था और उसका ओरिजिनल नेम भी कोई नहीं जानता था। लाइट और मिया अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा खुश थे और उन्होंने चार सौ लोगों तक को मार चुका था। एल एक कॉन्फ्रेंस में अनाउंस करता है कि कीरा सबके सामने आ जाओ। एल क्योंकि काफी स्मार्ट था तो वो इस केस को स्टार्ट से ही देखता है। लाइट के फादर भी एक डिटेक्टिव थे, इसलिए एल उन्हें भी अपने साथ मिला लेता है ताकि वो जल्द से जल्द कीरा तक पहुंच जाए। लाइट और मिया काफी वरीड हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि उन्हें पकड़ने की भी साजिश की जाएगी, क्योंकि अभी तक तो वो मजे में थे। लेकिन एल की एंट्री ने उनके टेंशन को बढ़ा दिया। लाइट अपने फादर से पूछता है कि अगर कीरा को पकड़ लिया जाए तो उसके साथ क्या किया जाएगा। लाइट के फादर कहते हैं कि अगर उसे पकड़ लिया गया तो आधे लोग कहेंगे कि उसे फांसी की सजा होनी चाहिए, लेकिन आधे लोग कहेंगे कि ये सब इसने कैसे किया, इस पर रिसर्च की जाए। ये सब सुन करके लाइट की टेंशन और ज्यादा बढ़ जाती है।
ये सारी बात वो मियाँ को भी बताता है और उसे कहता है कि हमें अब ये सब स्टॉप कर देना चाहिए, क्योंकि एल के शक के दायरे में बहुत से लोग थे जिसमें लाइट भी शामिल था, क्योंकि वो अपने फादर के डेटा को इजीली एक्सेस कर सकता था। इसीलिए एल एक एजेंट को लाइट के पीछे लगा देता है ताकि वो लाइट की एक्टिविटीज पर नजर रख सके। जब लाइट को इस बात का रियलाइज होता है तो वो अपने आप को नॉर्मल रखता है। book में लाइट का इंटरेस्ट कम होता देखकर मियाँ को बुरा लग जाता है, क्योंकि ये सब करके मियाँ काफी इंजॉय कर रही थी। लाइट और मियाँ के रास्ते का पत्थर एल बन गया था, लेकिन वो चाह कर भी एल को नहीं मार सकते थे, क्योंकि ना वो उसका ओरिजिनल नेम जानते थे, ना ही उन्होंने कभी उसका शक्ल देखा था, जो कि book का रूल भी था। लाइट और मियाँ इस बात पर डिस्कस कर रहे होते हैं कि हमें सारे एजेंट्स का नाम लिखना चाहिए जो कि सब कीरा को ढूंढ रहे हैं, ताकि बाकी डिटेक्टिव्स कीरा से डर जाएं और मजबूरन उन्हें इस केस को बंद करना पड़े। ये सब कुछ मियाँ करना चाहती थी, बल्कि लाइट ये सब कुछ नहीं करना चाहता था, क्योंकि वो इनोसेंट लोगों की जान नहीं लेना चाहता था। इसलिए मियाँ को भी लाइट की बात माननी पड़ती है और इस बात पर वो एग्री करती है। और दूसरी तरफ एल को भी ये मालूम चल जाता है कि कीरा ने बस उन्हीं को मारा है जिन्हें बस टीवी पर दिखाया गया है, और कीरा उन लोगों को नहीं मार सकता जिनका नाम और फेस उसे नहीं पता है। अब उस पर शक ना आए इसलिए लाइट डिसाइड करता है कि अब कुछ दिन वो लोगों को नहीं मारेगा। लेकिन सडन एक इंसिडेंट हो जाता है, वो सारे एजेंट्स बिल्डिंग से कूदकर सुसाइड कर लेते हैं जो कि इस केस में शामिल थे और कीरा को ढूंढ रहे थे। लेकिन ये नाम तो लाइट ने नहीं लिखे थे, तो फिर किसने लिखे थे? यहाँ से सिचुएशन खराब हो जाती है, क्योंकि अब तक सिर्फ कीरा बुरे लोगों को ही मारता आ रहा था, लेकिन अब तो उसने पुलिस को भी मार दिया। इसीलिए वो अब एक हीरो नहीं बल्कि एक खतरा बन चुका है जो कि किसी को भी मार सकता है। इस बात को लेकर लाइट काफी टेंशन में आ जाता है। वो angel of death से पूछता है कि क्या ये सब तुमने किया? angel of death कहता है कि ये नाम किसी और ने लिखे हैं, क्योंकि ये काम मैं खुद नहीं कर सकता। लाइट के फादर कॉन्फ्रेंस में कीरा को ओपन चैलेंज करते हैं कि इनोसेंट लोगों को मारना बंद करो, अगर हिम्मत है तो मुझे मारो और सबके सामने आ जाओ। ये न्यूज लाइट और मियाँ भी देख रहे थे। गुस्से में आकर मियाँ लाइट को कहती है कि तुम अपने फादर का नाम भी उस book पर लिख दो। लाइट मियाँ को कहता है कि मैं अपने फादर को कैसे मार सकता हूँ, क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? एल भी काफी होशियारी से इस केस को हैंडल कर रहा था। वो देखता है कि अब लाइट के फादर को कीरा मारेगा या नहीं, लेकिन ऐसा नहीं होता। अब क्योंकि लाइट के फादर नहीं मरते, जिससे एल का शक जो लाइट पर था अब वो यकीन में बदल गया था, क्योंकि आखिर है तो वो भी एक डिटेक्टिव जो इस केस को हैंडल कर रहे हैं। लेकिन कीरा ने उन्हें नहीं मारा, इसका मतलब कीरा कोई और नहीं बल्कि खुद लाइट है। इसीलिए रात को एल लाइट से मिलता है और उससे उगलवाने की कोशिश करता है कि तुम ही कीरा हो। एल लाइट से काफी क्वेश्चंस भी करता है और उसे अपना फेस भी दिखा देता है और कहता है कि ये सब कुछ करना अब बंद कर दो। लाइट उसकी बातों को इग्नोर करके वहाँ से चला जाता है। अब खतरा उसके सर पर ही था, अब वो चाह कर भी एल को नहीं मार सकता था। मिया लाइट को कहती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ और इस मुसीबत से निकलने के लिए हमें कुछ करना चाहिए। एल को अपने रास्ते से हटाने के लिए लाइट काफी सोचता है। लाइट कहता है एल का फेस तो मैं देख चुका हूँ, लेकिन उसका ओरिजिनल नेम उसके फ्रेंड को पता होगा। लाइट एल के फ्रेंड का नाम उस book में राइट कर देता है और उसे अपने कंट्रोल में कर लेता है।
अब यहाँ पर book का एक और रूल सामने आता है कि अगर ओनर ने किसी का नाम वाला पेज जला दिया तो वो पर्सन बच जाएगा और उसे कुछ भी नहीं होगा। लेकिन angel of death लाइट को बताता है कि ये बस एक ही बार हो सकता है। अब एल का फ्रेंड लाइट के कंट्रोल में आ चुका था, लेकिन वो भी एल का ओरिजिनल नेम नहीं जानता था। लाइट उसे कहता है कि किसी भी तरह एल का ओरिजिनल नाम पता लगवाओ। तो एल का फ्रेंड बताता है कि एल एक एकेडमी में जाता था, मे बी उसके डॉक्यूमेंट्स में उसका ओरिजिनल नेम हो, इसलिए लाइट उसे फॉरेन एकेडमी में जाने को कहता है। एल का फ्रेंड ऐसे ही करता है और वो फॉरेन एकेडमी में चला जाता है। लाइट का प्लान था कि जैसे ही वो एल का ओरिजिनल नेम पता कर लेगा उसके फ्रेंड का वो पेज जला देगा ताकि उसकी भी जान बच जाए। लेकिन एल को डाउट हो जाता है कि उसका फ्रेंड मिसिंग है। उसे सारी बात समझ में आ जाती है कि लाइट ने उसे भी अपने कंट्रोल में ले लिया होगा मेरा असली नाम जानने के लिए, और इस बात से एल काफी टेंशन में आ जाता है। इसीलिए एल बिना इन्फॉर्म किए लाइट के घर आ जाता है। वो लाइट के फादर को कहता है कि आपका बेटा ही असल कीरा है और इसी ने ही मेरे फ्रेंड को गायब किया है। लेकिन लाइट पर किसी को शक नहीं था क्योंकि उसके खिलाफ जो कोई सबूत नहीं था। एल उनके घर की तलाशी लेता है मगर उसे वहाँ कुछ नहीं मिलता, ना ही वो एंशिएंट book मिलती है क्योंकि मिया उसे अपने साथ ले गई थी। फिर लाइट को एल के फ्रेंड की कॉल आती है कि मैं एकेडमी तक पहुंच गया हूँ और उसके पास बस थोड़ा सा ही टाइम रह गया था और एल का फ्रेंड बस नाम बताने ही वाला होता है। जब लाइट पेज को जलाने लगता है तो वो देखता है वहाँ तो वो पेज है ही नहीं, वो तो गायब हो चुका था। इसलिए नाम बताने से पहले ही एल के फ्रेंड की मौत हो जाती है और इस बात से लाइट को काफी दुख होता है। फिर एक डांस पार्टी में मिया इस बात को रिवील करती है कि एल के फ्रेंड का नाम का पेज मैं नहीं फाड़ा था और तो और पुलिस ऑफिसर्स के नाम भी मैं नहीं लिखे थे। वो कहती है कि मैंने तो अब तुम्हारा नाम भी लिख दिया है उस book पर। और लाइट के मौत का तरीका यह है कि आधी रात को उसकी हार्ट बीट बंद हो जाएगी और वो मर जाएगा। वो कहती है कि अगर तुम मुझे यह book दे दोगे तो मैं तुम्हारा नाम जला दूंगी। यानी मिया ने book को हासिल करने के लिए लाइट को अपने ट्रैप में फंसाया। जब एल को उसके फ्रेंड के death के बारे में पता चलता है तो वो लाइट के पीछे पड़ जाता है। एल फिर लाइट को पकड़ ही लेता है, लेकिन एल वहाँ एक शेफ को कहता है कि ये कीरा है और मेरी मदद करो इसे पकड़ने में। लेकिन वो शेफ एल को ही बेहोश कर देता है क्योंकि वो कीरा का सपोर्टर जो था। भागते भागते लाइट मिया को भी अपने साथ ले जाता है और वो एक झूले में चले जाते हैं। दोनों ऊपर ही फंस जाते हैं और इतने देर में वहाँ पर पुलिस भी आ जाती है। लाइट मिया को कहता है कि अगर तुम मुझसे प्यार करती हो तो तुम इस book को टच भी नहीं करोगी, हम एक होकर के सब कुछ नॉर्मल कर देंगे। लेकिन मिया लालची थी तो वो उसकी बात नहीं मानती, वो उस book को लाइट से छीन लेती है। ये देखकर लाइट मिया को कहता है कि तुमने बहुत गलत किया है। मिया समझ जाती है कि लाइट ने उस book में मेरा भी नाम लिख दिया होगा। अब दोनों के ही नाम book में थे तो दोनों नीचे गिर जाते हैं। मिया की तो मौके पर ही मौत हो जाती है, लेकिन लाइट जाकर के पानी में गिरता है। फिर हम लाइट को एक हॉस्पिटल में देखते हैं जो कि कोमा में चला गया था। इसी दौरान और क्रिमिनल्स की भी मौत हो जाती है। वो लोग देखते हैं कि एल का शक तो लाइट पे था, लेकिन वो तो खुद ही कोमा में है, लेकिन लोग तो फिर भी मर रहे हैं। फिर हम देखते हैं जब मिया और लाइट ऊपर से गिर रहे थे तो वहां पर से एक पेज गिर के आग में चले जाती है और उस पेज पर लाइट का नाम लिखा हुआ था। लाइट ने एक समझदारी की थी, जब उसे पता चला कि मिया ने उसका नाम लिख दिया तो उसने book में ये लिखा कि मिया उससे अगर ये book ले लेती है तो वो मर जाएगी और वो पेज जिस पर लाइट का नाम लिखा है वो भी जल जाएगा और लाइट पानी में गिर जाएगा। इसी के साथ उसने बहुत सारे बुरे लोगों के नाम भी लिख दिए थे। एक बूढ़ा डॉक्टर लाइट को पानी से बाहर निकालता है और उसे कोमा में भेज देता है। बाद में वही डॉक्टर सुसाइड कर लेता है। फिर और एक आदमी उस book को लेता है और बहुत सारे बुरे लोगों के नाम लिख देता है। बाद में वो आदमी उस book को लाइट के पास ले आता है। लाइट भी अब कोमा से बाहर आ चुका था। इसके बाद एल को सस्पेंड कर दिया जाता है, लेकिन वो एक आखिरी बार मिया की घर की तलाशी लेता है और उसे वहां पे मरने वाले सारे पुलिस ऑफिसर्स के नाम मिल जाते हैं, जिसके वजह से सारा इल्जाम मिया पर आ जाता है। और इसी के साथ movie यहीं पर एंड हो जाती है।